नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Shri Ramswaroop college of management. यहाँ assistant professor, associate professor and professor का बहुत सारा vacancy निकला है बहुत सारे डिपार्टमेंट के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये जो रामस्वरूप मैनेजमेंट कॉलेज है ये एक्चुअली लखनऊ में स्थित है और ये आता है लखनऊ यूनिवर्सिटी के अंडर में। तो इसका जो रिक्रूटमेंट जो निकला है अभी रिसेंटली, तो ये आपको देखने को मिलेगा लखनऊ यूनिवर्सिटी के पोर्टल में। तो मैं अभी लखनऊ यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट में हूँ। यहाँ मैं जाऊँगा कैरियर्स पे। कैरियर्स पे मेंशन किया गया है vacancy इन कॉलेजेस, तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ आप थोड़ा सा नीचे आओगे, आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा vacancy in Shri Ram Ramswaroop memorial college of management. यहाँ व्यू ऑप्शन दिया गया है, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। देखिए यहाँ थोड़ा सा थर्ड पोजीशन में आप देख सकते हो vacancy in Shri Ramswaroop memorial college of management. Right side में व्यू ऑप्शन दिया गया है, तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। देखिए ये है इसका नोटिफिकेशन, ये है इसका एडवर्टाइजमेंट। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। यह है रामस्वरूप मैनेजमेंट स्कूल का ये नोटपैड है, ऑफिशियल नोटपैड, लेटर पैड। और यहाँ देखिए नीचे दिया गया है इसका vacancy के बारे में। मैं इसको, ये एक्चुअली एक पेपर कटआउट है तो आपको ठीक से नहीं दिख रहा होगा, तो मैं पढ़ देता हूँ। यहाँ ये requirement for the following for BBA and BCA, ये जो रिक्वायरमेंट अभी जो निकला है professor, assistant professor and principal का भी vacancy निकला है। तो ये जो vacancy निकला है ये बीबीए डिपार्टमेंट के लिए एंड बीसीए डिपार्टमेंट के लिए। तो एक प्रिंसिपल चाहिए इसके लिए, प्रिंसिपल बीबीए बीसीए के लिए एक प्रिंसिपल चाहिए, देन प्रोफेसर चाहिए बीबी के बीबीए के लिए एक प्रोफेसर एंड बीसीए के लिए एक प्रोफेसर। associate professor चाहिए बी बीबीए के लिए थ्री एंड बीसीए के लिए भी थ्री। देन असिस्टेंट प्रोफेसर चाहिए बीबीए के लिए फाइव एंड बीसीए के लिए सेवन। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए यह मेंशन किया गया है PhD NET qualified will be given preference. ठीक है, यदि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कोई सिंपल मास्टर्स डिग्री वाला यदि अप्लाई करता है तो ये एलिजिबल है, मगर इन्होंने यहाँ मेंशन किया है फर्स्ट प्रायोरिटी दिया जाएगा पीएचडी और नेट वालों को। यदि नहीं मिलेगा तो उनको ही job मिलेगा। ठीक है, और पे स्केल जो आपको मिलेगा सैलरी वो यूनिवर्सिटी के हिसाब से जो भी पे स्केल होता है एक असिस्टेंट प्रोफेसर का वही आपको मिलेगा। और यहाँ अप्लाई करने का जो, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ, तो यहाँ इन्होंने अप्लाई करने का कुछ तरीका यहाँ नहीं बताया गया है और लास्ट डेट भी यहाँ नहीं बताया गया है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ देखिए नीचे इसका जो ईमेल आईडी दिया गया है और मोबाइल नंबर दिया गया है, आप इनको कॉल करके पूछ सकते हो कि इसका प्रोसीजर क्या है अप्लाई करने का और इसका लास्ट डेट क्या है।
तो मेरे लिए मुझे लग रहा है कि ये सही रहेगा। और शायद इनका जो अप्लाई करने का जो तरीका है, शायद आपको आपका जो अपडेटेड रिज्यूमे उसके साथ साथ सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपको भेजना पड़ेगा। इस मेल आईडी जो मेंशन किया गया है इस ईमेल आईडी पर आपको भेजना पड़ेगा। तो यहाँ जो नंबर दिया गया है आप इस नंबर पर कॉल कर लीजिए, सबसे अच्छा रहेगा। आप उसको पूछ लीजिए क्या इसका प्रोसीजर है, लास्ट डेट क्या है। तो ये आ, अभी करंट vacancy है, तो इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप इसको एक्सेस कर सकते हो। तो ये था डिटेल्स। जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल ये फुल्ली डेडिकेटेड है टीचर्स के लिए। जो भी एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, associate professor बनना चाहते हैं उनके लिए ये फुल्ली डेडिकेटेड है। यहाँ हम टीचर से रिलेटेड बहुत सारे studies, competitive exam and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, और नीचे जो हमारा सोशल मीडिया साइट दिया गया है इसमें आप फॉलो कीजिए, तो जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Thank you, all the best.